बुर्का प्रतिबन करने और लाउड स्पीकर से अजान देने के मामले में यूपी की मादमिक शिक्षा राजी मंतरी गुलाव देवी का बड़ा बयान मादभिक शिक्षा राजी मंत्री गुलाब दिवि ने ब्यान दे कर कहा, कि मुस् sparkling महिलाएं बुर्का पैने या ना पैने ये उनके मजब का मामला है। लोग तंत्र में सभी को अपनी सवतंत partnerships का अधिकार है। सब सब का विश्वास और सब का विश्वास लेकर काम करने वाली सरकार ए रखार सब को विश्वास में लेकर यह बुर शोषन और मांसीध शोषन से मुक्ति दिलाने का बड़ा काम क्या है योगी सरकार में राजी मंत्री गुलावो देवी ने लाओड स्पीकर से आजान को भी गलट ठहराया पयान देकर कहा कि कोई विपक्ष हो यदि किसी धार में कारे से शांती भंग होती है तो ये इंस्यानियत और मानफता नहीं है अजान के लिए मजीतों पर 55 लाओड स्पीक द्वाले विपक्षी ने बिनना मली पर हमला देविंगे पहां कि यह अभी नेता याम आदमी अवेत्स कंबचे करने वालों के लिएैं नहीं बचेंगे नाहां सुरक्षित रहेंगे सबका नंबर आएगा मुख्य मंत्री योगी अधित्यानाथ सबका इलाज करेंगे यूपी के माद में कि राज्य मंत्री गुलावो देवी ने चंदोसी में अपने आवास पर ब्यान दिया देखो हमारी सरकार की मानने का है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास तो हम विश्वास जीतना चाहते हैं और विकास भी हो साथ भी हो और विश्वास ना हो तो मैं समझती हूँ की उपरोगत दोनी चीज़े अधोरी रहती है यहां जहां तक आजान की बात है कोई भी पक्ष हो अगर किसी के धर्मिक कारिये को करने से दूसरे को आपत्ति होती है या उसे परिशाली होती है तो उसे नहीं करना चाहिए ये एक मानवता और इंसानियत भी कहती है अगर अजान इस तरह किसे होता है कि पांच-पांच लाउटिस्पिकर लगा लेंगे और इस प सरकार में केवल उसी की बात नहीं कर रही है जान की मैं और जगाबी जो भी धार्मिक कारियों होते हैं अगर इस तरीके के होते हैं उन पर भी मेरा विचार यही है कि किसी के धार्मिक कारियों से दूसरों के जीवन में कोई भी बाधार नहीं आनी चाहिए जहां तक बुरक से शारी रिख और मान्शिक सोशंट प्लख घाथ था उनके आतम बलकुण आतम विश्वास के लिए गिराया जाता था वोसके लिए समाक्त कर दिया जहां तक बुर्खे की बात आती है कि बुर्खे पहने ना पहने यह उनके हे अजभ का मामला है उनके एक इसलाम का मामला है कि जो यहाँ परलोग तंत्र में सबसे बड़ी चीज है सतंत्र था अगर वो अपनी वेक्तित का विकास बिना बुर्के के भी करना चाहती है तो मैं समझती हूँ कोई प्रतिबंद उसके उपर नहीं होना चाहिए और यदि वो बुर्का पहनना चाहती है तो उसकी अपनी इक्षा है उसके पर भी किसी प्रकार का कोई प्रतिबंद नहीं है उसकी वेक्तित के विकास में कोई वेक्ति बाधफ ना बने किसी मजब को लेकर या किसी धर्म को लेकर क्या देस्टों में भृका का प्रतिवी बंद्र कर दिया है। यह की देस्थों में बुरका का प्रतिवी बंद्र कर दिया है। तो उसको बादक नहीं बनने देना चाहिए। देखो सबका अपना सुभाव होता है। प्रतीक बेक्ति की अपनी नीती होती है। कुछ लोगों की नीतियां इस प्रकार की होती हैं जिसकी सोच ब्यापक होगी वो कभी इस तरह की बातों में नहीं पड़ेंगा।